दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। बहुत इंतजार था टिकटों का, टकटकी लगाए लोग बैठे हुए थे, खासकर कैंडिडेट जिनको चुनाव लड़ना है। टकटकी लगाए बैठे थे अखबार नवीस, खबर नवीस, जिनको अपनी खबरों को मिर्च मसाला देना है। टकटकी लगाए बैठे थे वो लोग जिनकी राजनीति में रुचि है। कांग्रेस की लिस्ट तो आई नहीं, इकतालीस सदस्यों की सूची जारी अभी तक हुई है, इकतालीस कैंडिडेट्स की, और उसके बाद कांग्रेस की सूची पर जैसे ब्रेक लग गया। कल शाम को यानी कि सोमवार की देर शाम तक दस साढ़े दस बजे तक Social media पर खबरें रेंगती रही कि कांग्रेस और भाजपा की सूची आ सकती हैं। रात बीत गई लेकिन सूची नहीं आई। अब मंगलवार का दिन भी लगभग बीत गया, अभी तक सूची नहीं आई। और दूसरी तरफ अगर बात करूं मैं भारतीय जनता पार्टी की, तो भारतीय जनता पार्टी को अपने तेईस कैंडिडेट की लिस्ट जारी करनी थी। एक कैंडिडेट भारतीय जनता पार्टी का पिहोवा का वापस हो गया। अगले वीडियो में आपसे शेयर करूंगा कि आखिर वो कैंडिडेट वापस क्यों हुआ। इसके लिहाज से भारतीय जनता पार्टी को टिकट देनी थी चौबीस, लेकिन बीजेपी ने टिकटें बांटी इक्कीस। तीन सीटों पर अभी पेच रह गया और वो जो तीन सीटें हैं वो है, एक सीट है उनमें से फरीदाबाद लोकसभा की NIT 86, Faridabad छियासी, दूसरी विधानसभा सीट है महेंद्रगढ़ और तीसरी विधानसभा सीट है Sirsa. तीनों हाई प्रोफाइल सीटें हैं। अगर मैं आपसे फरीदाबाद एनआईटी की बात करूं तो फरीदाबाद एनआईटी की विधानसभा सीट पर एक तरफ जहां नगेंद्र भड़ाना का नाम है जो यहां के पूर्व विधायक हैं, तो दूसरी तरफ यहां पर केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर के बेटे का नाम लंबे समय से मीडिया में रेंग रहा है। हालांकि कृष्णपाल गुर्जर बड़ा स्पष्ट कहते हैं कि उनकी किसी टिकट की मांग नहीं है, उन तो पार्टी के आदेश को सर्वोपरि करेंगे। लेकिन नगेंद्र भड़ाना की चिंता यह है कि आखिर उनके टिकट को होल्ड किया तो क्यों। मैं आपसे पहले फरीदाबाद 86 की बात ही कर लूं तो कल नगेंद्र भड़ाना से मेरी बात हो रही थी, हमारी बात हुई थी कल, तो वो उस समय उत्साहित थे, प्रफुल्लित थे, जोश में थे और कह रहे थे कि बस टिकट लगभग कंफर्म है और हो जाएगा। कृष्णपाल गुर्जर जी का मैंने आपको बता दिया, वो कह रहे थे कि मुझे टिकट की मांग नहीं है, मुझे तो अगर पार्टी का जो आदेश होगा वो सर्वोपरि होगा। आज जब भारतीय जनता पार्टी की सूची आ गई इक्कीस कैंडिडेट्स की, तो उसके बाद नगेंद्र भड़ाना जी से आज भी बात हो रही थी, वो कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी ने टिकट होल्ड क्यों किया, ये तो पार्टी आला कमान बताएगा। नगेंद्र भड़ाना कह रहे थे कि उनको तो चुनाव लड़ना है, वो तय है, चाहे वो उनको पार्टी टिकट दे या ना दे।
नगेंद्र भड़ाना आज कह रहे थे कि उन्होंने कल अपने साथी समर्थकों की बैठक बुलाई है और 12 तारीख को सुबह 11 बजे वो नामांकन करेंगे। कल की बैठक में वो तय करेंगे और संभावना ये है कि आज देर रात होते होते और या फिर कल, क्योंकि अब नामांकन के दो दिन रह गए हैं, 11 और 12 सितंबर की दो ही दिन रह गए हैं जिनमें नामांकन होना है। और सबसे विकराल स्थिति है उन सीटों की जो तीन सीटें भारतीय जनता पार्टी के लिए भी कैंडिडेट्स देने हैं। अब अगर NIT86 की बात है तो आप कंफर्म मान करके चलें, नगेंद्र भड़ाना तो कह रहे हैं कि उनको चुनाव लड़ना है तो उनको चुनाव लड़ना है, वो नॉमिनेशन करेंगे तो नॉमिनेशन करेंगे। अब सिर्फ एक बात रह गई है कि वो नॉमिनेशन बीजेपी के सिंबल पर होगा और या इंडिपेंडेंट होगा। क्या कृष्णपाल गुर्जर के बेटे देवेंद्र चौधरी को, जो सीनियर डिप्टी मेयर रहे हैं नगर निगम के, उनको टिकट मिलेगा, या फिर यहां पर कृष्णपाल गुर्जर के बेटे भी नहीं और नगेंद्र भड़ाना भी नहीं, कोई तीसरा? तो ऐसा है तो फिर तीसरा कौन? ये सवाल आज फरीदाबाद NIT 86 सहित फरीदाबाद लोकसभा क्षेत्र में हर व्यक्ति की जो राजनीति में रुचि रखते हैं उनकी जुबान पर था। ये क्लियर हो गया, ये तय हो गया कि नगेंद्र भड़ाना को चुनाव लड़ना है और वो 12 तारीख को नॉमिनेशन करेंगे। 12 तारीख तक हम भी इंतजार करेंगे, अगर भारतीय जनता पार्टी की कैंडिडेट्स की सूची आज और कल में आ जाती है तो कंफर्म हो जाएगा कि टिकट किसको, पता लग जाएगा टिकट किसको मिलनी है। और क्योंकि 12 तारीख को नॉमिनेशन होना है, 3 बजे तक अंतिम समय है, उससे पहले पहले तो सब कुछ क्लियर हो ही जाएगा। मान करके चलें तो सारे जो घटनाक्रम के अंदर अब लगभग 36 से 48 घंटे का समय बाकी बचा है। अब अगर अगली बात आपसे मैं करूं अगली विधानसभा की, तो वो है महेंद्रगढ़ विधानसभा। महेंद्रगढ़ भी हॉट सीट है। महेंद्रगढ़ वो विधानसभा सीट है जहां से पंडित रामविलास शर्मा चुनाव लड़ते रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के अगर मैं उनको वो कहूं कि जो संस्थापक सदस्यों में नेता रहे होंगे उनमें रामविलास शर्मा है। जब जनसंघ से भारतीय जनता पार्टी बनी तो वो रामविलास शर्मा, वो रामविलास शर्मा जो अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी के युग के नेता हैं और हरियाणा का नेतृत्व करते थे। हरियाणा के अंदर जब पहली बार कमल खिला 2014 में, जब भाजपा की सरकार बनी तो उस समय रामविलास शर्मा भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष थे। अब इस सबको देख करके बात आ जाती है कि क्या रामविलास शर्मा को टिकट नहीं मिल रहा। रामविलास शर्मा ने पिछले दिनों एक तो उन्होंने पार्टी में नेता ज्वाइन करवाया, उस नेता को शामिल कराया जो एक बड़ा टिकटार्थी था। दूसरी बात यह हुई कि रामविलास शर्मा ने अपने कार्यकर्ताओं की बैठक की, अखबार नवीसों, खबर नवीसों से रूबरू हुए, कभी नरम हुए कभी गर्म हुए और बता दिया कि उनकी हस्ती क्या है और कोई हस्ती मिटा नहीं सकता।
आज रामविलास शर्मा के सुपुत्र कह रहे हैं कि पंडित रामविलास शर्मा कल नामांकन करेंगे, कल 11 तारीख को नामांकन करेंगे तो कौन सी पार्टी से करेंगे? टिकट तो अभी हुआ नहीं। क्या टिकट का वेट करेंगे या टिकट से पहले नामांकन करेंगे? क्या भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के तौर पर नामांकन करेंगे या फिर निर्दलीय कैंडिडेट के तौर पर नामांकन होगा? महेंद्रगढ़ पर भी वही पेच है जो पेच फरीदाबाद की NIT86 पर है। और तीसरी विधानसभा है सिरसा, सिरसा विधानसभा। आपको मैं ध्यान दिलाता चलूं कि एनडीए गठबंधन के तहत भारतीय जनता पार्टी और दूसरी तरफ गोपाल कांडा की पार्टी हलोपा, अमित शाह से लेकर के और सतीश पूनिया तक, नायब सिंह सैनी से लेकर और मनोहर लाल तक सब जगह गोपाल कांडा मिल चुके हैं। गोपाल कांडा की पार्टी ने डिमांड की थी 15 सीटों की। 15 सीटों से चलते चलते अब मात्र एक सीट बची है सिरसा विधानसभा की। रानिया दे दिया, डबवाली दे दिया, बाकी सभी सीटें भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट डिक्लेयर हो चुके हैं। भाजपा की जो सूची आज आई उसके अंदर काफी कुछ शॉकिंग था। एक मैंने दो बातें शॉकिंग आपको बता दी, फरीदाबाद NIT86 और दूसरा महेंद्रगढ़, तीसरा मैंने आपको बताया सिरसा। क्या सिरसा विधानसभा की जो सीट है वो गोपाल कांडा की पार्टी हलोपा को मिलेगी या वहां पर भारतीय जनता पार्टी के सिंबल पर कोई कैंडिडेट होगा, चाहे वो गोपाल कांडा हो? क्या गोपाल कांडा अपनी पार्टी को बीजेपी में मर्ज भी कर सकते हैं, क्योंकि अब दो दिन का समय बाकी बचा है? क्या गोपाल कांडा बीजेपी के सिंबल पर चुनाव लड़ सकते हैं और या फिर वो अपनी डफली अलग बजाएंगे अब फिर से? इस पर भी नजर है सभी की। अब अगर मैं आपसे अगली बात पे चलूं तो अगली और सबसे प्रमुख बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी की जो कैंडिडेट सूची आज जारी हुई उसमें काफ़ी कुछ शॉकिंग था। उसमें शॉकिंग था सीमा त्रिखा का टिकट कटना, सूबे की शिक्षा मंत्री, बड़खल की विधायक। उसके अंदर शॉकिंग था डॉक्टर बनवारी लाल का टिकट कटना, बावल के विधायक, सूबे के कैबिनेट मंत्री। दोनों नेता दूसरी बार लगातार विधायक थे, 2019 में भी बने और 2014 में भी बने उससे पहले। अगर इस लिस्ट के अंदर शॉकिंग था तो शॉकिंग था पेहवा का कैंडिडेट चेंज होना। इस लिस्ट में शॉकिंग था तो फिर शॉकिंग था ऐलनाबाद की विधानसभा सीट। कप्तान मीनू बेनीवाल लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं। जेजेपी और इंडियन नेशनल लोकदल से उनका 36 का आंकड़ा बन चुका और वहां पर टिकट दिया है भारतीय जनता पार्टी ने अमीर मेहता को। जब से टिकट की बात ये चली कि कैप्टन मीनू बेनीवाल का टिकट कटा तो फिर राजनीतिक गलियारों में चर्चा चर्चा चल पड़ी कि क्या ये किसी सियासी सेटिंग के तहत हुआ है। अगले वीडियो में आपसे शेयर करूंगा इस बात को। ऐलनाबाद विधानसभा को लेकर के आपको पूरी उसकी समीक्षात्मक बताऊंगा कि आखिर ऐसा क्यों हुआ होगा। तो ये कई सारी बातें थी और अंत में फिर वही प्रमुख बात कि क्या भारतीय जनता पार्टी किसी और टेस्ट पर है।
क्या NIT86 में भारतीय जनता पार्टी नगेंद्र भड़ाना और देवेंद्र चौधरी के अलावा किसी तीसरे चेहरे पर विचार कर सकती है? क्या सिरसा विधानसभा सीट गोपाल कांडा भाजपा की टिकट पर लड़ेंगे और या उनकी अपनी डफली बजाएंगे? और तीसरा प्रमुख सवाल कि क्या रामबिलास शर्मा को भारतीय जनता पार्टी से अब रुखसत होना पड़ेगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।